लो दोस्तों कैसे हो आप लोग स्वागत आपका इस नए वीडियो में आज हम full stack react native का जो app बना रहे थे last time हमने API's बनाई थी social वाली उसकी ही API's को हम app के अंदर integrate करने वाले हैं तो हम UI plus APIs पे काम करने वाले हैं आज किस वीडियो में हम login and sign up पे काम करेंगे इसमें पहले UI बनाएंगे उसको validate करेंगे form को then APIs लगाएंगे तो वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा क्योंकि UI plus APIs लगा के चलने वाले हैं साथ में यहां पर आप demo देख लो कि यहां पर हमने एक मालो हमने यह login बनाई है अगर हम इस पर अभी click करते हैं तो देखो हमारे validation है क्या please enter email please enter password अगर मैं यहां पर valid email नहीं डालता हूँ खुछ भी डालते हैं तो यहां पर हमारा message change हो जाया please enter valid email valid email का मालो है कि at the rate and dot com के साथ हमने rejects लगाया हुआ है तो मेरे पास एक account है already और वह account में है account का जो email है वह रोहित 123 okay at gmail.com gmail.com password है 123456 जब मैं इस पर कर रहा हूँ तो देखो हमारा login अगर चेक करें console अभी हम home पर नहीं जा रहे हैं क्योंकि हमने काम आज की वीडियो में login and sign up पर किया है तो देखो हमें यहां पर user का data मिल जाता है जब हम login कर रहे हैं अगर आप sign up की बात करो तो यहां पर आप जाओगे यह हमने sign up screen बनाई है अगर आप sign up पर अभी क्लिक करते हैं तो यह validation वाला पार्ट है उस सारे हमारे देख रहे हैं कि हमें यह सारे इस यह डालने पड़ेंगे अगर data डालने की बात करें तो यहां पर देखो मालो मैंने बनाया एक data sorab के नाम से sorab email में मैं डाल जया sorab at gmail.com and mobile number में मैं डाल जया 222 222 ओके और यहां पर मालो अल्रेड़ी यह selected है password मैं डाल जया 123456 और मैंने sign up पर क्लिक है अभी देखो यहां पर बता रहा है please enter valid तो मालो मैंने यह डाल जया देखो यहां पर यह हमारा user एक create हो गया जिसमें हमारी user की idea बगर है अगर आपको चेक करना है कि कहां create हो रहा है तो आप जाओ यहां पर आपको MongoDB में दिखा देता है तो हमने स्वारब के नाम का बनाया है तो MongoDB open कर लेते हैं ओके यह जश्ट एक demo है वीडियो का अंदर भी हम देखेंगे यह सारी चीज़ें हम बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम लेगे तो वीडियो को पूरा देखना है क्योंकि बहुत ही बे देते हो तो फिर वो सीरीज अदूर ही रह जाती है तो प्लीज इस पार ऐसा नहीं करना वीडियो को पूरा देखो और दोस्तों के साथ सेर करें ठीक है यहां देखो डेटर सर्विस में जाएंगे अगर हम ब्राउज क्लेक्शन बजाते हैं तो यहां पर हमारे पास यूज तब आपको पिता चलेगा ओके तो इस पर हम काम करने वाले है तो फिर स्टार्ट करते हैं तो फिर स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो में हम सिर्फ log in and sign up पे design करने वाले हैं and API को लगाने वाले हैं तो यहां पर मैंने अल्रेडी एप बना रखा है और इसको बेसिकली हम JS के साथ कंटीनियो करेंगे क्यों क्योंकि लोग जो चैनल पर हैं वो JS ही प्रिफर कर रहे हैं मैंने काम किया कुछ दिनों से तो वहां पर ब्यूस बहुत ही जादा कम आ रहे हैं मतलब इंट्रेश्टिड नहीं है लोग इतना जादा देखने को ठीक है तो यह पुझ बेसिकली JS में होने वाला है सबसे पहले मुझे क्या करना है यह हमने पॉजेट को रन कर लिया है सबसे पहले मैं यहां पर कुछ आइकन बगार सेट करवा देता हूं क्योंकि बेसिकली सबसे पहले हमारा काम है तो मैंने यहां पर क्या क्या है एक लोगो बना रखा है क्योंकि हम अभी जब login sign up बनाएंगे तो definitely हम splash screen तो बनाएंगे इसलिए तो मैंने यहां पर क्या है इस तरीके का कुछ मैंने एक logo बनाया है default सा तो यहां पर मैंने यह file भी बना रखी इस file से app icon generator है इसको मैं copy करूँगा और जो मेरा project है इस project का नाम हमने रखा social app इसके अंदर जाएंगे ios में जाएंगे ios में फिर से social app टेश्ट नहीं social app और इसके अंदर आप देखोगे कि यह image dot यह assets वाला इसमें इस file से आप replace कर दोगे इसको replace करने के बाद आपको क्या करना है द्वारा से एक वार app रन कर ओगे तो आपको क्या होगा आपका जो आइकन ही क्या अभी आइकन आप देखोगे फॉल्ट में तो इस तरीके का देख रहा है यह ओके फिर आपका क्या होगा कि आपका आइकन यहां पे वह देखेगा जो अभी हमने लगाया है तो एक बार इसको देख लेते हैं यह करने को आद में इसमें नैविगेशन वगारे सेट करते हैं आदेन हम अपनी लॉगने साइ अब देखो हमारा अभी फिलाल यह कहा है यह ओपन हो रहा है बर इतना लोड रहा है क्योंकि इमेज की हो सकता है इमेज के अंदर बहुत सारी चीज़ है ऐसे होता है जो दाइमेंस होती है वो एक दम करेक्ट नहीं होते क्योंकि हमने तो जिश्ट ऐसी बना लिए बद्ध करें यहां यहां पे देख रहा है फिलाल है तो यह अब र्ल्वास पार रहन करते है तो वहां हमारा देखेगा डेफिल्टलियो अब इसके नम तोड़ाता फोल्डर स्टूक्शित कर लेते कि क्या करने वाले तो मालो यहां पे हमें एक folder बनाएंगे src और इस src के folder में हमें अलग folders बनाने एक तो बनाएंगे हम screens का okay then फिर से src एक बनाएंगे हम navigation जो भी navigators होंगे उसारी इसके अंदर होंगी then हम बनाएंगे components का common components खोलो and then बनाएंगे हम utils का utils में जैसे string.js वगरा colors वगरा वो सारी files में डाल देंगे okay then utils के अंदर ही है तो वहां पे मारी API's वगरा का code भी वही पड़ जाएगा तो कोई दिकत नहीं है और src हो गया utils हो गया, screens हो गया, navigation हो गया, okay इसके अंदर Redux भी डालेंगे local management के लिए Redux persist करेंगे तो यहां पे Redux हो जाएगा components हो गया navigation screens, utils एक हो गया हमारा images का okay यह कुछ इतनी चीज़े हम use करने वाले, इतने folders use करने वाले हैं तो navigation करेंगे तसमस पहले navigation का काम है फिलाल तो हम navigation पे चलते हैं यहां पे जाएगे और यहां पे type करेंगे react navigation, क्या-क्या चाहिए होगा उसके हम बात कर लेते हैं अभी react navigation पहला package install कर लो then यह वाले support packages अब हम पहले हम काम करने वाले navigator पे है न, stack navigator तो यहां पे stack पे जाएंगो stack navigator पे जाएंगो तो यह देखो पहले stack का package है यह install करना पड़ेगा then gesture handler के में जवद पड़ेगी तो इस gesture handler को भी फिलाल इतने packages हमारे लिए काफी है तो इतने packages को install करने के बाद हम क्या करेंगे pod install करेंगे और pod install करके आपको अपने run कर लेंगे क्योंकि basically आज मैं use कर रहा हूं emulator है हमारा iOS का है इसलिए मुझे यहां पे pod install करना ही बढ़ेगा to pod install, pod install करके हमें run करना बढ़ेगा तो बहुत सारे projects हमने directly android device पर कियें यह वाला project basically हम iOS device पर complete करने वाले हैं तो iOS के साफसे चीज़े होने वाली है okay pod install हो गया मैं जाता हूं cd back यहां पे फिर से command करता हूं npm run iOS यहां पे हमारी default file हो index.js then हमारी file app.tsx इसको मैं basically ज्यादा कुछ करूँआ है तो ts तो भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि कोई हमें interface वगर ऐसा कुछ काम तो करने वाली है नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है बट सलाल हम इसको जब हम पूरा app लेकर चलने इसको मैंने save किया तो save करने के वाद यहां पर यहां पर आप आ रहा होगा तो basically जब भी हम iOS पर काम कर रहे होते हैं तो हमें ध्यान रखना होता है save area view का तो यहां पर देखो app यहां पर देखने लग तो basically हमें क्या करना है हमें बनाना navigator और screens तो तीन screens पहले हम बना देते हैं पहली screen यहां पर हमारी बनेगी वह है बोलते हम इसको splash.js इसको normally component बना के छोड़ देते हैं second screen है हमारी login.js component बना के छोड़ देते हैं and third है हमारी sign up project का structure है बहुत simple सा होने वाला जिससे हर कोई follow कर ले कोई भी complications नहीं होंगे इसके अंदर यहां पर एक file बनाएंगे navigation के अंदर main navigator main navigator .js navigator में चलोगे तो क्या हम बनाते हैं पहले rnf e ले लो सीधा सा इसको यहां से अटा दो यहां पर हम लेंगे क्या उपर const stack equals create stack navigator और यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर आपको navigation container यूज करना पड़ेगा पहले बहुत सारी वीडियो में हम navigation पर काम किया तो यह ही किया हमने navigation container then stack.navigator then stack.screen तो यहां पर stack.screen अभी हम डाल देंगे then बाद में जब next वीडियो पर हम काम करेंगे तो हम थोड़ा सा चेंज करेंगे अपने navigator के अंतर क्यों क्योंकि हम वहां पर auth navigator end जो normal navigator होता है उन दोनों को हम आलग आलग रखेंगे पर फिलाल अभी हम इसको ऐसी डाल देंगे so name, name के अंदर में क्या डालनाए splash okay and component splash and options यहां पर हम क्या कर देंगे header soon false okay so save करो paste paste login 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 sign up sign up okay 3 screens को में डाल दिया डालने के बाद यह जो है हमारा navigator को हमें call करना होगा कहां पर अपने app.js में basically यहां पर आप call कर सकते इसको यह अटा दो अभी और यहां पर आप man navigator को call कर सकते हैं call करने के बाद आप देखोगे जब हम इसे call कर रहे हैं तो वहां पर आप लगा सकते हो अलग-अलग screens का okay basically हमारा navigation जो है वो complete हो यह था stack navigation आगे जाके जब हम drawer वगएरा यूज़ करेंगे या bottom यूज़ करेंगे तो इस time पर हम set up कर लेंगे इस वीडियो में हमें सिर्फ stack navigator पर काम करना तो बनाते हैं splash screen इस place के लिए हमें थोड़ी से images बगएर चाहिए होगी तो image का folder जो है हमारा वो है बिल्कुल empty तो हमें क्या करना होगा यहां पर जो भी हमारे पास files है जो भी फिलाल हमारे पास logo बगएरा यह है तो हम इस logo को उठा लेते हैं इस icon को हम यहां से उठा लेते हैं और जाके अपने project के social app इसमें image में जाके src images और यहां जाके paste कर देंगे और इसका नाम हम रख देंगे logo.ping ओके तो यह हो गया तो यहां पर हम जाएंगे अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं क्या यहां देखो utils है इसमें color combination हमें जो रखना हो किस तरीका है तो हमारे पास जो logo है इस logo का अगर आप color देखोगे तो यह कुछ इस तरीके से है तो यही color combination अगर आप यूज करना चाहो तो कर सकते हैं मैं थोड़ा सा dark color combination भी यूज करूँगा तो यह theme एक हम उठा सकते हैं जैसे अगर आप चाहोगे आप बोलो कि सरम कहां से ले सकते हैं reference तो यहां पर आप color plate इस तरीके के option आप सर्च करोगे तो बहुत सारी जगह से आपको options मिल जाते है color plate के पूरी color combinations मिल सकते हैं इस तरीके से तो आप पूरा color combination यूज कर सकते हो है ना कि कौन सा color यूज करना चाहिए हर एक के साथ देखो एक combination है तो अगर हम बात करें तो देखो जो हमारे से match हो रहा है यह वाला अगर लोगों देखो कि लोगों से लगबग यह वाला match हो रहा है यह भी मैं चोड़ा इस तरीके colors ले सकते हो बहुत सार dot js okay और यहां जाकर करना export export okay इसका नाम में रख देता हूं मैं लो मैं theme color मालो है okay मैं इसको इस तरीके से save कर लोगा test साथ में लगाना होगा हमें okay इस तरीके से माललो हमारे सारे colors अब डाल सकते जो भी colors आप use करोगे तो सारे colors आप यहां डाल सकते हो यहां डाल सकते हो और भी अगर एप में आप कोई भी चीज़े करने चाहते हो यह श्टिंग वेस पर आप सेव कराने चाहते हो तो वह यहां डाल सकते हो यह समालों सबसे पहला मेरा क्या है export const base URL की बात करें तो मेरे पास यह जो API है last time मैंने उसे लाइब किया उमार पास जो base URL आई है वो आई है यह ओके तो मैंने यहां पर डाल जाए इसको इस तरीप यह हमारी base URL इसको save कर लेंगे इससे ही हम हर जगे कॉल करेंगे जितनी भी APIs आप लोगे और यहां पर अलग-अल const register user equals आप यहां पर endpoint डाल सकते हूँ, endpoint पर क्याड़ा लोगे जो हमारा यहां पर endpoint है आप base URL में वैसे मेरे साब तक API तक तो ले जा सकते हो, यहां तक ले जा सकते हो, base URL में तो यहां तक लेके जा पूरा इसके बाद का जो है वो हमें यहां पर change करते रहना हो जैसे auth login है ना तो यह देखो register कि अब बात करोगे तो यहां पर महर पास रजिस्टर है, auth register यह हमें डालने होगे as a endpoint इस तरीके से, ओके तो ऐसे आप login का भी डाल सकते हो, save login user और यहां पर होगा login इस तरीके सहम सेव करेंगे तो strings के अंदर बैसिकली यह सारे काम होने वाले हैं, ओके तो अब थोड़ा सा काम कर लेते हैं, डिजाइन पर यह सारी चीज़े मालो मैं ने कर ली, यहां पर मिशलते हैं, यहां श्टाइल से लेते हैं const styles course style seat dot create container flex1 and background color मालो मैं ने container को अभी white ही रख, okay and justify contained center align items center यहां जाओ गया smash styles dot container यहां पर अपनी image को call करोगे source require strings के अंदर आप image के path भी डाल सकते हैं, okay images logo dot png style styles dot logo से close कर देंगे यहां पर comma logo width मालो 100 मैं इसको responsive बगार रखना है तो मैं क्या करूंगा 40% and height 30% just check करने के लिए यहां पर यह आ रहा है, इस तरीके की image आ रही है इसको हम क्या कर देंगे resize mode contained देखो हमारा यह एक तरीके से logo आ रहा है तो हमारी splash screen इस तरीके से बन जाएगी और यहां से क्या करेंगे simple use effect ले लेंगे use effect और यहां पर condition डाल देंगे set time out कि जब भी मैं यहां पर आऊं मुझे around 3 seconds यहां पर रुकना है okay 3 seconds के बाद मैं navigation लोगते हैं यहां पर const navigation equals use navigation और navigation क्या करेंगे navigate कर देंगे हम कहां पर फिलाल तो हमें login पर ही जाना okay क्योंकि अभी और हमने कुछ add नहीं है तो यहां से देखो जब navigate करेंगे तो हम navigate 30 seconds के बाद login पर पहुंच जाएंगे हम login पर आ गए चलते हैं अपनी login screen पर जाके थोड़ा सा code कर लेते हैं UI जो है वह बहुत जादा trendy नहीं होगी पर अच्छी दिखने में अच्छी होने चाहिए और उसके अधर हम cluster components भी use करेंगे थोड़ा सा color combinations भी अच्छा ही use करेंगे उसकी tension मत लेना project अच्छा ही होने वाला है तो यहां पर काम करते हैं एक चीज़ दो करते हैं कि जब हम काम करें UI पर तो यहां पर linear gradient को भी install करेंगे लेते हैं तो npm i react native linear gradient साथ में install करेंगे लेते हैं cd ios pod install तो तब color उठा लेते हैं color यह से मैंने dark लिया था तो color combination इसका भी सही रहेगा तो जहां मैंने colors डाले थे इसमें दूसरा color हम डाल देंगे export const theme color to equal c क्योंकि हम इन दूसरा का क्या यूज़ कने वाल है gradient तो मैं फिलाल यह दो color अभी हम लेके चल रहें इन दो की help से हम try करेंगे button लाने की तो देखते हैं यह इंस्टार लोग क्या इन फ्लेक्स लां इन जी style styles.logo close logo.width 100 by height 100 अभी हमने responsive बाला कोई भी package नहीं डाला है तो हो सकता है कि भी चीज़ा responsive ना हो बट इसको हम करेंगे तो बैक्ग्राउंड कलर अब बैक्ग्राउंड कलर मुझे चाहिए तो मैं क्या करूँगा यहां पर मैं export const back bg color bg color equals लाल मैंने यहां पर code डाल जा white बात में change करेंगे तो वह definitely वहां पर भी change हो जाएगा तो यहां पर मैं कर रहा हूं call bg color तो white art लोगों को थोड़ा सेट कर लेते हैं align self center margin top देखो कैसे dimensions.get window height divide by width okay perfectly मैंने आप पर बस just calculation यूज करीए यह हमारा dynamic रहेगा यह थोड़ासा तो responsive रहेगा normal value के comparison में okay तो यह हो गया इसके नीचे मैं यहां पर तोड़ा सा क्या डालना है title डालना है तो यहां पर मैं लिए टेस्ट इसके लिए लख़े लिए back welcome back ओके welcome back और इसके नीचे एक टेस्ट और लिखनुए इसमें मैं यहांपे डालूंँए एक और टेक्स्ट और इसमें लिखनुए आप का नाव Sosan ओके यहांबे 2 और स्पेस किते हैं क्या रिखता है यह देख तो इसको थोड़ा से style दे देते हैं dot welcome text welcome text text 1 ओके और यहां पे इसको save लेंगे बट इसको 2 कर दोगे ओके welcome text 1 इसको क्या होगा color color हमने दिया इसको colors कहा है copy, paste black text color okay तो यहांप में इसको दे दिया 0 जीवा और सेव करा, सेव करके जाहेंगे login पर और यहांप इसको मैं call कर दो more text color, okay align self center font size 20 25 30 font width width square 1 okay अब जो margin top बगएरा वो यहांप हम directly add करेंगे according to text okay, ऐसा नहीं है कि पूरे में apply करना मुझे पूरे में apply करना मुझे पूरे में apply ना करके मैं base particular text पे तो यहांपे मैं लगाऊँगा margin top 20 यह 30 का फिक है पर दूसरा वाला जो है इसके अंदर हम लगाएंगे same यहांपे मैंने array लगा दिया और यहांपे margin top 20 cool 10 करता बात करते है welcome test to yellow color इसका होगा theme color theme color theme color theme color ले नहीं रहा है यह क्यों नहीं ले रहा है क्योंकि हम इसको totally black का रखा है total black total black total black font size एक का color क्यों नहीं ले रहा है अच्छा theme color नहीं ले लिखा तो इस तरीके से वेलकम बैक तू सूसल यह हमारा एप हो गया अब बात करते हैं फील्ड की तो में फील्ड बनाने पड़ेंगे कॉस्टम है ना तो कॉस्टम फील्ड के लिए हम कहां जाएंगे अब बात करते हैं तो यहां पर देखू हमारा क्या होगा लॉग ने तो यहां पर इमेल एड़ पास्वड इन लॉग इन बटन इस तरीके से बनने वाला है तो पहले तूम टेस्ट इंपुट बनाना पड़ेगा है ना तो कॉस्टम टेस्ट इंपुट बना लेते हैं, कॉमन तो यहाँ पर क्या करोगे यहाँ पर टेक्स इक फाल बनाओ लिए जारिक्ष इसको ब्लाइड कर देंगे इसको करना बिदंड मैसे तो तो यह सारी स्थीच उन्पू Self O इनन से का मीनिंफ़ यहां पे इस्टाइल भल से हुने वाला है कि हमारे बित रहेगी 90 परसेंट ओके हाइट रहेगा अराउंड अभी 50 क्योंकि तो कभी कोई भी रेस्पोंसिफ बाले हम चीज भी नहीं करते है तो डारेक्ट दे रहेंगे इसको फिर हम रेस्पोंसिफ के लिए हम चीजे यूज़ करेंगे तो इसको फिलाव ना यहां पर 50 हो गया और इसका बॉर्डर विद्ध पॉइंट फॉर करेंगे अग्ड ऑग अलाइन सेल्फ सेंट अभी पता कैसे चलेगा तो जाओ लॉगिन हो और इससे कॉल करते है यह देख फील्ड आया है अब इसको फोटा सा मॉडिफाइ कर लेते हैं मॉडिफाइ का मनलग यह थोड़ा सा अच्छा बना लेते हो रहा है ना तो बॉर्डर रेडिएश टैन टैन ओके एंड मार्जिन टॉप टॉइंटी अब इसको और जा रहे मार्जिन टॉप दी ना डाइनमिक्स देना है तो आप यहां पर एंपी ले सकते हैं मार्जिन स्टॉप एंटी ओके यहां पर एंटी अगर आ रहा है तो हो एंटी अदर्वाइस ट्वेंट इस तरीके से चले वाला है यह हो गया दैन यहां पर तोड़ा से इसको बढ़ा देते हैं फिक्टी स्टॉइल कर देते हैं अब बात करते हैं क्या क्या उदर से मगाना में प्लेस होल्डर प्लेस होल्डर ओके और प्लेस होल्डर हो गया ऑन चेंज टैक्स्ट इस वैलिट अगर वैलिट नहीं है तो इसके लिए हो गया की कीवोर्ड टाइप मैक्स लेंग अगर जब पड़ी तो ले लेंगे अभी कीवोर्ड टाइप काफी है ओके एंड वैल्यू यह सब चीज में फिलालम मागा जाएं ओके तो इसको थोड़ा सा यहां वे मैं जा करना है टेक्स्ट इन्पॉट टेस्ट इंपॉट और एक चीज अरे है लेक्स डारेक्शन रो लेंगे और अलाइन आइटम सेंट आ गया यहां देको टेस्ट इन्पॉट है इसमें प्लेस होल्डर पास कर दोगे प्लेस ओल्डर के अंदर तो प्लेस होल्डर हो गया देन वैल्यू के अंदर आप अब इसको छोड़ो और इसको देखते हैं ओके यहां पर मालो मैंने प्लेस ओल्डर के अंदर इमेल ओके अंदर इमेल यह थो ठीक है तो यह हो गया अब इसमें थोड़ी सी चीज आ ले ले लिए यह समाल लो पैडिंग लट्ट टैन होना चाहिए आइसमें तो यहां पर यहां पर यहां पर आइकन मेंसा लेमिएटट ऑलो इमेल है लगाओ अगर अगर आइकन आ रहा है तव तो यहां पर क्या कंडीशन डाल दो, आगर आइकण है तो आइकण पास ही नहीं कर रहे हैं, तो फिर हमें इसकी नीद नहीं है, देखो आइकन के लिए अभी हमार पास आइकंस हैं नहीं, तो हमार आइकंस बगरा थोटब से डाउनलोड करेंगे, तो वीडियो यहां पर फिल अगर में दो मुझे दो चाहिए ना क्यांकि मैं इमेल एंड पासवर्ड यहां पर डाला मैं एंड़ा पासवर्ड यह आ रहा है और इसमें मुझे यहां पर सिक्योर पासवर्ड वाला है वह मुझे प्रास करना है बड़ एक चीज है कि इन आइकन को आप देख रहे हैं तो आप इनकी क्या कर सकते हो तिंट इनका जो है ना कलर चेंज कर सकते हो ग्रे लाइट ग्रे यहां पर मुझे कोड पता है तरह शामपण दाल सकते है दूसरी चीज हमें टेक्स अन्पुट में भी यहां पर इस्टाइल में margin left करना पड़ेगा margin Left इस तरीके से हमारा यहां पर क्या है इमेल हो गया यह पास्वर्ड गया स्क्राइब बॉनाने के भाण यह नहीं को वाड़न अगरुदियों यहां पर मैं क्या करना है बटन होना थो में यहां परत चिबा से इस बात हैं हमारे पास वा इसलो को फासों पूद एक्ष्च अधिल्या में खॲन को ले तो सेंटर मार्जिंटोप 20 ओके देख रहे हो आप बटन को और बॉडर रेडियस 30 तो 30 नहीं अगर इसके इसे आपका बनाना है तो फिर आपको यहां पर 10 देना परेगा अब देखो मज़े टेशेवल बनाना तो मैं लीनियर गेंट टेशेवल होता नहीं तो हमें क्या करना पड़ेगा इसके अंदर टेशेवल ओपेसिटी डाल देख इसके अंदर जो स्टायल वो कॉमन है मतलब बिल्कुल कॉमन यूज करना है यह हो गया बट एक चीज़ यहां इसके बीच में टेस्ट आ लेंगे और टेस्ट में लिख देगे लोग इन इसको स्टायल स्टायल डाट बटन टेक्स्ट को यहां पर लिख लेंगे बटन टेक्स्ट इसका कलर हो जाएगा हमारा वाइट नहीं वाइट लिया के नहीं आई थिंक वीजी कलर साइड वाइट है तो उससे मैं यह चला जाएगा अदर्वाइज अलग से लिए सकते हो फॉन्ट साइज ट्वाइंटी तो भाई अंधी परसेंट शिट्वाइग अंसे शेंटर माजन टॉप ऑके तो मार्जन टॉप अमने यहां पर दे रखा है बट आप देखोगे अगर टॉप दोगे तो क्या होगा वह दर दिखेगा यह नहीं तो यहां पर माजन टॉप जीरो ओके यह देखा शाथ में हमें क्या करन बन गया यह हमारे fields है अभी देखो इस पर click करोगे तो इसा कुछ है नहीं लगाएंगे क्या यह email actual में add the rate के और dot के साथ होनी चाहिए मालब rejects लगाएंगे और अगर नहीं है उस तरीके कर तो यह जो हमारा border है यह red हो जाए same password भी कुछ limitation में होना चाहिए तब हम इसमें क्या करेंगे अपनी login और sign up की आप API लगा सकते हो तो अब क्या करते हैं थोड़ा से यहां पर state बगारे दे देते हैं तो मालो मैं const state ली पहले तो मैंने email set email ओके और यहां पे लिए use state empty const password password set password ओके यहां पर मैंने डाला use state और use state में empty देन यह पर डाला मैंने const bad email set bad email यह हमारा validation के लिए है तो use state starting में इसको empty रखेंगे ओके अगर इसके कोई message आज इसका मतलब क्या है को bad email ऐसी same bad password भी रखेंगे हम अगर password की कोई condition आप रखना चाहते हो तो bad password message pass कर दोगे यह message आ रहा है मतलब इसका है कि कुछ नो कुछ तो है इनको क्या करोगे जब हम test input call कर रहे हैं तो यहां पर हमने on change test की बात करी थी यहां पर देखो value के अंदर हम पास करेंगे क्या value मतलब email and on change test के अंदर txt और यहां पर set email txt सेम हमें code दौनों जगा यूज करना है तो दौनों में डाल दो यहां पर password and यहां पर set password चलेंगे custom question input के अंदर यहां पर हमने value and on change test को हमने कहीं call ने किया तो यहां पर जाओगे on change text and txt and इसके the on change अब directly on change test को भी call कर सकते हो ठीक है मैं इस तरीके से मेरी आदत हो गई है मैं इस तरीके से लिखता हूँ बटा बैग लिग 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 कर सकते हो and even value के अंदर आपको value call करा रहा है तो यहां पर अगर हम कुछ भी input करेंगे तो आएगा बात करते हैं कि valid कैसे होगा तो यहां पर जाओ है ना यहां जाके function मना लो क्या const valid ओके यहां फिर validate वैली डेट यहां पर हम क्या करेंगे लटन करने के लिए कि valid है कि नहीं है न वैलिड है कि नहीं इस चीज के लिए पहले दिया ले लो लो इस वैलिड नाम का एक वैरिबल जिसे सब्सक्राइब कर दिया कंडिशन आप क्या के चेक करने वाले हो कि पहले कंडिशन होगी कि email should not अगर empty है तो हमारी यह bad email हो जाएगी ओके else if अगर empty नहीं है email not equals empty and email जो है न वो reject हमें लेना पड़ेगा तो google पर जाओ definitely हो यहां जाके आप क्या करो email rejects javascript याद तो नहीं रहता यह तो यहां पर आपको कहीं न कहीं एक मिल जाएगा यसी मिल गया यह वाला है तो मैं क्या करना है यह वाला code यह email string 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 यह यहां से copy करो यहां से copy करो और अपना यहां पर email change dot to lowercase इस तरीके से और इसमें हमें यह लगाना है ओके अगर true आ रहा है bad email इसमें हम क्या डाल देंगे message please enter email ओके और यहां पर is valid हो जाएगा false same चीज यहां पर भी होगी और यहां क्या होगा प्लीज एंटर valid email ओके और false and else if क्या क्या रखेंगे जब email and वो दोनों सही है है न तो यहां email is not equals empty and यह भी सही है match हो रहा है तो हम यहां पर क्या करेंगे is valid true and set bad email फिर से empty यह case तो बनेगा हमारा password का email का अब सेम हम बना सकते हैं password का भी क्या if password equals empty तब तो सीरा सा है set bad password में क्या डाल दोगे please enter password okay और is valid क्या हो जाए यहां पर false अगर मालो password enter तो किया है बट length कम है तो यहां पर क्या करो password is not equals empty and password length less than six small minimum six character का हमें रख तो हम क्या कर सकते हैं यहां पर save ही होगा but please enter password minimum six character password okay अगर इसकी else से फिर से बोला जाए तो यहां पर number and kpi and paste password not और यह भी शही है अटके लैंन्थ इस क्या है greater than 5 है ऊटके चलेगा तो यहां पर क्या करोगे इसको कर दो गया है एड इसको तू यहां पर क्या कर ओगे हम रिटरन करा देंगे इसका हो गया इसका है अब इसके बेज़ पर मैं क्या करना है यहां पर जो हमने टेस्ट इसमें पर बनाए यहां पर इसमें इस वैलिट नाम की हमने दिया इस वैलिट का मलब क्या है कि अगर हमारा जो बैड पासवर्ड है अगर बैड पासवर्ड क्या है एम्टी है इस तरीके का है इसका मलब क्या है कि वैलिट तो है तो अदर्वाइस फॉल्स सेम चीज हम करेंगे मेल के साथ भी कि बैड इम इसके basis पर हम जाएंगे यहां और यहां जाके अगर हमें is valid क्या मिल रहा है false मिल रहा है तो हम color change कर देंगे कैसे यहां देखा border bit यह होगी ओके पर border color dark color अगर is valid यह है तो तो light रखो otherwise red और यहां ठीक है try करके देखते हैं और इसको call कराना होगा इस function को validate को हमें valid वाले function के यहां लगा on press के वैलिडेट इस वैलिडेट अब क्या देखो यहां पर रेड होगे दोनों है न दोनों रेड होगे क्यों रेड होगे क्योंकि क्या है दोनों में कुछ भी डेटा enter नहीं किया हमने ओके मैंने dark कर दे थोड़ा सा बट अगर मैं बात करूं कि और थोड़ा सा क्या message बगार भी तो दिखाने होगे न तो यहां पर क्या करो इनके निचे एक text in double text और यहां पर bad email को दिखा रहा है ठीक है और यह कब दिखाई देंगे जब bad email is not equals empty कुसी condition में दिखने चाहिए है ओके यहां पर इस text को हम क्या करेंगे style दे देंगे style.error text ओके अलब case में तो यहां पर इसको ले लिया color red and align margin left 20 वहां सा और बेटर करना है margin top 5 and 8 third okay देख रहा है अभी देखो क्या है please enter email same हमें क्या करना है password के लिए भी copy करना है copy and paste and यहां पर करना है bad password and bad password low वही दोनों आ गये ओके देख रहा है ना बिल्कुल एकदम से अब थोड़ा सा हमें validation का मजा भी आ रहा है देखने में बात करते हैं कि थोड़ा सा change करके देखेंगे तो यहां मालो मैंने email में किरादी में empty तो नहीं रखा बट ऐसा डाल दिया यह email तो है नहीं और इसको मैंने करा तो अब देखो क्या है please enter valid email अगर मालो मैंने valid करने के लिए क्या गरा मैं यहां पे गया और यहां जाके मैंने add the rate gmail.com बगा दिया तो अब तो यह चला जाएगा ना क्यों अब तो यह validate हो गया add the rate पे आगे dot पासवर्ड मालो मैंने enter कर जाए यह अभी यह चार का है तब भी अभी आएगा प्लीज एंटर minimum six characters password बट इसको मैं जैसे ही करता हूँ six से ज्यादा यादा है सही तो अब देखो बिलकुल हमारा validation सही काम कर रहा है तो यह है भाई हमारा validation अब बात करतें कि validation हो गया तो हम login की API लगा सकते हैं न तो login की API लगाने के लिए हम यहां पर function बनाएंगे const login और साथ में loader भी बनाना होगा लाल हम यहां पर बना रहा हो कि मैं fetch use करने वाला हूँ तो यहां पर मैंने क्या करा fetch with then okay तो fetch हमारा base URL प्लस हमारा login user ओके और इसमें हमें data पास करना होगा email and password ओके तो यहां पर हमें body body में हमने object पास करा object में हमने username में मालो email दे दिया sorry email id आई था and password में हमारा है password okay यह हो गया then हम यहां पर क्या करेंगे method को हम रखेंगे post and dot then then response मिलेगा मैं fetch लगा रहे हैं तो मैं क्या करना पड़ेगा दो बार देन लगाना पड़ेगा यहां पर और यहां पर मैं क्या करना है dot json और फिर से यहां लगाएंगे then तब मैं जो json में लेगा response इसको हम दिखाएंगे बट यहां पर json का function call कर दोंगे देन यहां पर हम लगा सकते हैं catch catch में और कोई भी error होगा तो इसे हम यहां पर console करा लेंगे console dot log और इसमें डाल देंगे error फिलाल यहां पर इसको भी console करा लो जो json आरा console dot log और इसके अंदर test input में जो test input है इसको मुझे bit देनी है 100% कितनी आगी की है bit जितनी भी है मालू 80% तब यहां पर भी click हो जाता है easy अब यहां पर मालू मैं password डाल रहा हूँ email डाल रहा हूँ एक है रोहित रोहित 123 at gmail.com और password 123456 देखते हैं क्या आता console user not found okay user not found हमें देखना होगा कि हमारे पास क्या है user तो हमें user check करने के लिए कहां जाएं कि हमारे पास एक API भी है जो हमें currently use कर रहते हैं तो देखो login में हमें पास करना है रोहित 123 at gmail.com और password 123456 ही है है ना 123456 ही है हमने क्या डाला था 123456 रोहित 123456 तो यहां पर कुछ नहीं करना है तो यहां पर कुछ नहीं करना है अब अपने ही तरीके से मिल रहा है तो मैं चीज है कि header नहीं लगाता है तो देखो हर चीज सीखने को मिलती है यहां पर मैं बिल्कुल एकदम से code ऐसे कर रहा हूँ जैसे हर एक चीज पी जो दिक्ट आईगी आपके सामने आईगी तो हमें यहां पर देखो यह मिल रहा बट हमें क्या चाहिए एक loader चाहिए कंपोनेंट्स में चलो यहां पर एक बनाओ loader loader.js यहां पर आपने rnaf लगा है loader loader normal model से बनाना है तो यहां पर मैंने import कर लिया model को model और इसको यहां पर import कर लिया और इसको मैं login में कहीं call कर ले रहा हूँ अभी just ui part कर लिया तो यहां पर मैंने loader को call करा तो यहां पर अभी देखो देखनी रहा क्यों नहीं देख रहा किसे transparent बनाना पर रहा transparent add करने के बाद इसे एक बार कर लेते है refresh refresh करोगे तो यहां पर अभी यहां पर इसको save करोगे तो देखो कि black सा देख रहा है ओके इसको एक बार refresh करोगे तो एक बार refresh करा अधिका कि हमारे पास यह देखो देख रहा है बट यहां पर बीच में एक layer है जो दिखनी रहा है देखे ही कैसे यहां पर यहां एक view बना लिया ओके और एक view बना हुआ जिसे हम फ्रसा style देएंगे तो यहां पर styles styles.man view ओके यहां पर cost styles cost style seat dot create man view flex1 and background color rgba 0,0,0,5 तो देखो हमारे एक डारक सा effect आगया ओके इस तरीके से अब मुझे क्या करना इसमें use करना jesha gelir content center align item और इसके बीच में एक और वीव बनाना है और इस view.com लेंगे style, styles.loader view okay, now loader view, width 100, 80 and height 80 and background color white and here यहां पर bg color ले लो, bg color color and यह हो गया, तो यहां दे को इस तरीके से आ रहा है border radius 10 and इसमें डालो justify contain center, align item center, क्योंकि इसके बीच में activity indicator देना है, यहां पर call कर लो activity indicator dot, यह आ गया, ओके, यह हमारा loading के तरह काम करने वाला है, यहां पर आप क्या ले लो, visible और इस visible को pass करो, यहां पर, visible, ओके, तो देखो क्या करें, जब हमने API call करीती थी, यहां पर हम क्या करेंगे, set एक हम बनाएंगे, यहां पर state, const, loading, set, loading, use state, और use state में हमने starting में दे दिया, false, जब भी API हिट होगी, यहां पर set, loading होगा, true, okay, जैसे मैं response मिलेगा, यहां पर set, loading होगा, false, even अगर आपको error मिल रहा है, तो भी set, loading को आपको करना पड़ेगा, false, और इस loading को आप pass करोगे, loader के अंदर as visible, और इसमें डाल दोगे load, अच्छा, इसो ट्राई करते हैं, कुछ भी नहीं है, मैंने डाला, rohit 123 at gmail.com, password 123456, login करा, हमारा login होगा, और जैसे हमारा loader चल जाता है, data आने के बाद हमारा loader बंद हो गया, और हमारे पास यह data मिल गया, basically हमारा login तो हो चुका है, बट अब हम बात करते हैं, sign up की, sign up कैसे करना होगा, तो इसके नीचे मुझे यहां पर option देना होगा, किस चीज का, sign up के लिए हमें यहां पर option देना होगा, तो यहां पर क्या करते हैं, view बना लो या फिर एक text ही ले लो, और इस text में डाल दो, create new account, इसके बाद एक text आला में है, text में लिखा, sign up, इस तरीके से लिखा, यहां पर आगा test, इसको यहां पर style दे दो, styles, but, sign up text, okay, so sign up text को यहां पर देफाइन कर दो, font, font size, 20, 2018, align self center, margin top, 40, and font quit 500, okay, यह दो को हमारा text आ आ गया, इस text में, जो मेरा यह वाला text है, इसको मैं तोड़ा सा colorful रखने वाला हूँ, style, styles.sign up, sign up, यह sign up को लोगे, color, जो आपका theme color है वो दे दो, font weight, 1000 दे दो, 700, and, आपकी ठीक है, then margin left भी दे सकते हो, 10, okay, इस तरीके से, यह हमारा यहां पर अगर इस पर हम click करें तो हमें यह, कहां navigate करा दे, यह navigate करा दे, मैं sign up बाली screen तो यहां पर हम क्या करेंगे, const navigation, navigation equals use navigation, and यहां पर आप click करवा होगे, तो यहां पर click करवा हो, basically पूरे screen पर करा सकते हैं, on press, पूरे text पर कराएंगे, मैं click है, navigation.navigate, और इसमें pass कर दो गया, sign up, sign up spelling mistake, यह तो नहीं है, यह name sign up नहीं मिल रहा है, एक वार navigator चेक करते हैं, अपना, navigator, man navigator, sign up की spelling यहां पर यह है, यह save करो, login पर जाओ, और यहां पर u को small कर दो, और यहां से हम पहुंच गए, sign up बाली screen पर, sign up बाली screen में और login screen में बस थोड़ा सा फरक होगा, तो कुछ नहीं करना, just copy and paste कर दो, full sign up के अंगर, and हम कुछ चीजें जो भी है, वो change कर लेंगे, यहां पर थोड़ा सा काम हमारा fast हो जाएगा, comparison to login screen, क्योंकि वहां पर हमने सारी चीजे बिल्कुल scratch से बनाई थी, यहां पर नहीं बनाने वाले, तो देखो, हम बापर सा आगए, यहां पर, यहां पर डालेंगे, welcome back की जिगा पर डाल देंगे, create account, in, create account, इसके बाद यहां डाल देंगे, in social, okay, create account in social, उसके बादे को यहां पर name, email, email and password आ रहा है, हमें पहले name भी चाहिए होगा, basically है, यहां पर पहला field हम डालेंगे, जिसमें डालेंगे, enter, name, okay, then email and mobile number की भी नीड है, तो email के बाद, जो message के बाद, यहां पर हम डालेंगे, enter mobile, क्योंकि हमारी जो API है, उसमें कुछ जो fields है, वो mandatory हैं, यहां पर मैं आपको दिखा रहता हूँ, यह register कर रहे हैं, यहां पर देखो हमारा username, email, mobile, gender and password, यह field mandatory हैं, तो यह field हमें चाहिए ही चाहिए, तो अभी हमने डाल दिया है, name, email, mobile, password and one more thing, यहां पर मैं क्या चाहिए होगा, I think, gender, तो gender के लिए हमें थोड़ी सी UI अलग follow करनी पड़ेगी, यहां पर आप क्या कर तो sign up किजाए, आप डालोगे, लॉग इन डालोगे क्या, already have account, already have account, तो login कर लो, यह चीज होने वाली है, चीक है, अब यहां पर हम थोड़ा सा change करना पड़े, मोवाइल के बाद आप यहां पर gender select करवागो, then password, और यहां पर में सबके अलग-अलग icons भी चाहिए होंगे, तो वो भी हमें arrange करने पड़ेंगे, तो फिर आगे continue करते हैं, तो यहां पर मैं क्या करना है, सबके icons change कर देने हैं, तो पहला देखो हमारा email है, email के आप मैं call में mobile number है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, keyword type लेंगे, keyword type में number pad डाल देंगे, तो वहां पर हमें क्या करना होगा, test input में, देखना होगा, कि अगर keyword type कोई दे रहा है, तो keyword type में, अगर keyword type आ रहा है, अगर यह आ रहा है, तो यही useful, otherwise default use कर रहा, ओके, तो sign up की बात करेंगे, number pad होगा, इसके लिए email, mobile and password, यह तो save, password में, password यूज करी रहे है, तो यह तो हमारा बंद्या बठवे, इनके बीच में, एक UI और बनानी है, password से पहले, यहां पर, क्या बनाना है, वो दे, यहां पर एक text आ लेंगे, text में लिखेंगे, select, gender, okay, और इसको style देगा, styles.heading मां लिखेंगे, so, यहां पर heading, heading में, color, text color and margin left, 30 and margin top, 20, okay, यहां बोला select gender, option दे दिया, और इसके नीचे, मैं थोड़ा सा UI बनाने वाला हूँ, gender selection के लिए, okay, क्या बनेगी, यहां पर एक view बनाया मैंने, एक view को style देंगे, styles.gender view, gender view, okay, इसको यहां पर थोड़ा सा define कर देते हैं, कि bit होगी हमारी 90%, align self, flex direction, row justify content, space between, margin top, 20, okay, यह बनाने के बात, हम इसमें जोड़ा सा डाल देते हैं, तो touchable opacity, touchable opacity, style, styles.gender button, इसे दो button बनेंगे, तो मैंने दो यहां पर देने, gender button को कर देते, से define, तो यहां पर gender button, width, 30% and height, 100 and border width, 0.4, इस तरीके से, एक काम करते हैं, तो just space evenly कर देते हैं, evenly, इस तरीके से, ओके, और यहां पर border radius 10, तोड़ा सा UI इस तरीके का रहा है, बट ऐसे और इसको यहां पर 40% कर देते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से, दूसरी चीज, justify content center, align items, send, इसके बीच में क्या करना होगा, icons हम डाल सकते हैं, दौनों के बीच में, तो यहां पर मैंने image, source require, images, और images में मैं क्या करना होगा, image डालनी है, तो यहां पर एक male.png, styles.icon, icon size यहां पर आलों में डाल दिया, male female है न, तो यह male और इदर वाले second volume में female डाल देंगा, image का path वगरा चेक कर लेना, otherwise save करने पर दिखता आ जाती है, तो यहां पर हमने क्या का, icon नाम की, 40 high 40, मेरा बलत icon में देखत हो सकती है, तो यहां देखो हमने, यह इसकी spelling, mistake, ओके देखो दोनों आगे, बात करते हैं, selection की तो हमें यह क्या करना पड़ेगा, एक state लेनी पड़ेगा, const, selected gender, set selected gender, cross use state, starting मालू मैंने 0 रखा हुआ है, तो जब भी जो बटन से हमारे, अगर दोनों पर हम क्लिक करवाते हैं, तो इस पहले हम क्लिक करवाते हैं, on press, on blur नहीं, on press, set selected gender, चीर हो रहाएगा, same चीज अगर हम दूसरे बटन पर करवाते हैं, यहां पर इसमें 1 डाल लो, और condition हम इनके according लगा सकते हैं, बॉर्डर की, जो बटन इस बनायाते हैं, यहां पर style देखा बॉर्डर, कि जो selected है, तो मालो मेरा क्या है, border color की बात कर रहा है, border color, अबर selected gender equals 0 है, तो यहां पर green कर दो, otherwise light color manager, okay, and same thing, copy and paste and यहां पर one, तो देखो, जिस पर हम select कर रहे हैं, उसी का यह हो रहा है, okay, यहां पर point 4 यहां पर one कर दोगो तो थोड़ा सा dark दीखने लग जाए, इस तरीके से, okay, जो भी selected रहेगा, अब हमें थोड़ा सा इसे को scrollable बनाना है, क्योंकि अभी देखो यह हम scroll नहीं कर पा रहे हैं, तो scrollable करना नहीं के लिए क्या कराना पड़ेगा, scroll view में देखो, scroll view, अब यह हमारा scrollable आएगा, last वाली जो हमारी line है, इस sign up test वाली को, इसको हम क्या कर सकते हैं, margin bottom 100 करते हैं, जिससे इतना scroll करने के बाद, इतना space रहता है, अब बात करते हैं, अभी जो हमारा current validation है, current validation सिर्फ हमारा username बगर लिए है, तो state हमें यहां पर और डालने पड़ेंगी, and उनका validation भी लगाना पड़ेगा, क्योंकि sign up कर दे तो definitely कोई भी चीज empty नहीं जाने चाहिए, थोड़ा सा validation में काम होगा, then हमारा complete हो जाएगा यह वीडियो, सबसे पहले तो सारी state ले लो, हमारे पास देखो भी email password है, तो यहां पर इन दौनों को copy करो, और क्या हो गया, यह तो mobile ले लो, mobile, set mobile, ओके दूसरा username, set username, यह state होगी, यह यह बैड password और email बनाया तब ऐसी हमें, इन दौना का भी बनाना पड़ेगा, तो यहां पर कर दो bad username, username, set bad username, okay, bad mobile, set bad mobile, okay, यह बन गए, selected gender है यह हमारे पास, तो हमारे पास gender का हो गया, mobile का हो गया, इनके बेस पे validation लगाने तो देखो email का लगा रखा अलड़ी, password का भी लगा रखा है, अब यहां पर डाल देते हैं, यहां पर हम डालेंगे, user name क्या है, पहला तो वही case है, कि अगर user name empty है, तो हम क्या डालेंगे, set bad username, please, enter username, okay, दूसरा case क्या बनता है, else if का, user name जो है, वह not empty, not empty है, तो यह तो positive case है, तो यहां पर is valid क्या होगा, यहां तो false होगा, but यहां पर is valid होगा, true, and दूसरी चीज़ क्या है, set bad username, होजाएगा empty, यह तो हमारा username का था, कहां पर का अगरवड ही है, else if, यह तो username का था, mobile का भी हम सेम लिखेंगे, तो यहां पर copy & paste, mobile में क्या होगा, mobile empty नहीं होना चाहिए, please set bad mobile, please enter mobile number, but अगला case होगा, mobile का length, यह empty नहीं है, and mobile length less than 10, इंडिया के लिए करने तो atleast 10 तो, 10 तो होना जी है, तो यहां पर क्या कर दोगे, यहां पर visit डालोगे, please enter, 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 correct, mobile number, या valid, valid ओके, और यहां पर यह false ही रहेगा, else, if इसका last वाला क्या बनेगा, कि वही, mobile is not equals empty, and mobile length equals 10, यह दोनों satisfy हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है, कि इसे empty कर दो, और इसको, true कर दो, अगला जो case आता है, हमार पास आता है, selected gender का, सीधा सा है, selected gender equals, default में 0 है, default में ने क्या लिया है, selected gender, 0 लिया है, तो जब selected 0 है, तो यहां पर कोई दिखकती नहीं है, तो अगर कुछ भी select नहीं कर दो, male तो जाएगा, male जाएगा, female जाएगा, female जाएगा, female जाएगा, default एमर कर दो, mostly case में जालता, male होता है, इसलिए तो यहां पर हमने default में राएगा, फीक है, male जाएगा, तो यहां पर हमने कर दिया, अब बात करते हैं कि login, sign up है, sign up में हमें क्या करना है, headers हमने लगाई दिया, email id, password, username and and mobile and mobile and gender selected gender अगर जीरो है, mail and otherwise email अगर इसको data एक वर मैच करना चाओ, तो API से मैच कर लो, username, email id, mobile gender password, अगर यह है, बट हमने, उसके नीचे नहीं दिखाया, क्या बोलते हैं, mobile के नीचे, तो यह mobile वाली लाएन यहां पर चुपकाओ, bad mobile, bad mobile, ओके, यह हो गया, और यहां पर इस बैलिट में, bad mobile, ठीक है वाई, तो mobile का हो गया, set अब बात करते हैं, email का already set है, बात करते हैं, username के तो यहां पर आएगा, bad username, bad username, यहां पर इस बैलिट, bad username के नहां पर, अब क्लिक करेंगे, तो यहां देको, यह सारे red हो गए, और यहां पर जब हम क्लिक कर रहे हैं, तो अगर validate है, तो यहां पर हम साइन अप कॉल करना है, लॉग इन किजिए आप हम डाल देंगे यहां पर, sign up, खीक है, तो value try कर लेते हैं एक बार, तो यहां मालों मैंने got up, एक नया register कर रहा हूं मैं, क्या नहीं है, अच्छा एक चीज और है कि जहां पर देखो, मैंने copy paste किया है, वहां पर मैं change करना हुए, set email है, यहां पर क्या करोगा, set username, and इसके अंदर username, email में email, phone में देखो यहां पर हमें, set mobile, and mobile, बाकी जगे तो सही है, तो चलो अब try करते हैं, मालो मैं यहां पर, गोबिंद नाम का, यहां पर मैंने बनाया, गोबिंद, email id, gobind, at gmail.com, okay, 12345678910, यह password है, 1234567, okay, 6 तग रखा, और मैंने sign up पर क्लिक किया, अच्छा, sorry, API तो चेंज करना भूली गया, API, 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 API मैं यहां पर, login के जगे पर, register user, okay, ठीक है, और यह red क्यों बता रहा है, please enter mobile number, तो यहां पर मैं यह case भी चेक करना पड़ेगा, सारी चीज़े फाइनल करके, please enter mobile number, अगर empty है तो, है न, और यहां देखो यह empty दिखा रहा है भी भी तो यहां पर, is valid false, यह, false, और यह, set, bed, mobile, set, bed, mobile, ठीक है, यह देखो, cover pick वगर है यह data आगे, हमारे पास data आ रहा है user का, हमारा account create हो रहा है, account create हो रहा है है न, तो अब हम क्या करेंगे, जो भी data मिलेगा उसको save कराएंगे locally, and हम man वाली screen पर महुच जाएंगे, तो basically हमारा login and sign up यहां पर, अच्छे से काम करने लग जया है, validation के साथ, API के साथ में, okay, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जुरू करते हैं, तो फिर मिलते हैं नेस वीडियो में, तक के लिए बाई हैं तो चिरू करते हैं जाएंगे, हैं, तो यहां सरे बाई जाएंगे, पर यहां जाएंगे, झाल झाल